Good morning students. Plant anatomy में आज हम बात करेंगे Ground Tissue System या भरण ऊतक तंत्र की। इससे पहले हमने एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम के बारे में पढ़ा था, जो पादप शरीर का मुख्य रूप से बाहरी भाग का निर्माण करता है। Ground Tissue System है ये पादप शरीर के मध्य भाग का, या हम बात करें तो प्राथमिक पादप शरीर के अधिकांश भाग का जो निर्माण होता है वो Ground Tissue System से होता है, जबकि सेकेंडरी ग्रोथ होने के बाद में जो प्लांट शरीर होता है उसका अधिकांश भाग वेस्कुलर टिश्यू से बना होता है, जबकि प्राइमरी जो प्लांट बॉडी होती है उसमें अधिकतर जो भाग होता है वो Ground Tissue System से बना होता है। इसका जो निर्माण होता है वो मुख्य रूप से वल्कुटजन या पेरिब्लेम तथा कुछ मात्रा में प्लीरोन से भी होता है। तो इसका जो मुख्य निर्माण है मुख्य रूप से पेरिब्लेम से होता है या वल्कुटजन से होता है, जबकि कुछ मात्रा में जैसे हम बात करेंगे पिथ या मेडुला भाग होता है वो रंभजन या प्लेरोन से भी निर्मित होता है। पादप का जो शरीर है, प्लांट एक्सिस है, जैसे मुख्य रूप से रूट और स्टेम है, में यह निम्न क्षेत्रों से मिलकर बना होता है। सबसे पहले है कॉर्टेक्स रीजन या उत्तक क्षेत्र, जो तीन भागों में विभाजित रहता है, हाइपोडर्मिस, जनरल कॉर्टेक्स और एंडोडर्मिस क्षेत्र होता है। उसके बाद में पेरिसाइकल है और केंद्रीय भाग में पिथ या मेडुला क्षेत्र पाया जाता है। देखिए, रूट या स्टेम की यदि हम आंतरिक संरचना की बात करें तो ये एक हमने स्टेम की अगर एक सिंबॉलिक लें इसकी टीएस हम देखें तो सबसे जो बाहरी भाग है वो एपिडर्मिस की परत के रूप में पाया जाता है। एपिडर्मिस की परत के नीचे और केंद्रीय भाग जो वेस्कुलर टिश्यू होता है, इसके बीच का जो क्षेत्र होता है वो ग्राउंड टिश्यू से मिलकर बना होता है, या हम उसे जनरल कॉर्टेक्स कहते हैं। इस कॉर्टेक्स रीजन में भी अनेक परत के रूप में ये पाया जाता है। सबसे बाहरी परत के रूप में होता है हाइपोडर्मिस की लेयर। क्या है यह परत एपिडर्मिस के नीचे उपस्थित रहती है। तीन से चार कोशिकीय स्तर के रूप में ये परत पाई जाती है, दोनों ही तरह के प्लांट्स में, डाइकोट में भी और मोनोकोट में भी। द्विबीजपत्री होते हैं, उसमें ये हाइपोडर्मिस की जो परत है वो मुख्य रूप से कोलेनकाइमा की बनी होती है, जबकि जो मोनोकोट या एक बीजपत्री प्लांट होते हैं उसमें हाइपोडर्मिस की परत है वो स्क्लेरेनकाइमा टिश्यू की बनी होती है, जो मृत कोशिकाएं होती है। प्लांट्स को ये बलकृत दृढ़ता सपोर्ट प्रोवाइड करवाने का आधार प्रदान करने का ये परत कार्य करती है।
कुछ स्टेम होते हैं जिनकी संरचना लहरदार होती है, उभार और खांच पाए जाते हैं, इस तरह से उनके तने की संरचना होती है। तो इस प्रकार के तने में जो उभार होते हैं इसके नीचे के क्षेत्र में भी ये कोलेनकाइमा टिश्यू है हाइपोडर्मिस की परत के रूप में उपस्थित रहता है। जैसे कुकरबिटेसी फैमिली के जो सदस्य है उनका स्टेम इस तरह से होता है और उसमें उभार के नीचे कोलेनकाइमा टिश्यू प्रेजेंट रहता है हाइपोडर्मिस की परत के रूप में। हाइपोडर्मिस के नीचे जनरल कॉर्टेक्स होता है जिसमें मुख्य रूप से पेरेनकाइमा कोशिकाएं देखने को मिलती है। इन कोशिकाओं में स्पष्ट अंतराकोशिका अवकाश भी पाए जाते हैं। जैसे जलीय प्लांट होते हैं, एक्वेटिक प्लांट होते हैं, तो उसमें बड़े-बड़े वायु अवकाश हमें देखने को मिलेंगे जिन्हें एरेनकाइमा कहते हैं, एयर चैम्बर भी कहते हैं। कॉर्टेक्स का जो अधिकतर भाग जो बना होता है वो इसी जनरल कॉर्टेक्स का बना होता है, क्योंकि हाइपोडर्मिस है ये तीन से चार कोशिकीय परत होती है। इसके आंतरिक परत हम देखेंगे एंडोडर्मिस होती है जो मुख्यतः एक कोशिकीय परत होती है, जबकि जो बीच का भाग होता है जिसे हम जनरल कॉर्टेक्स कहते हैं पेरेनकाइमा कोशिकाओं से बना होता है और इसका भी मुख्य कार्य बलकृत दृढ़ता और आधार प्रदान करना है। इसके अलावा ये क्षेत्र है वो जल व भोजन का संग्रह भी करता है। कुछ तने जो फोटोसिंथेसिस का कार्य करते हैं उसमें ये जनरल कॉर्टेक्स क्षेत्र जो पेरेनकाइमा कोशिकाओं का बना होता है उसमें क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं और ये प्रकाश संश्लेषण भी करता है। कॉर्टेक्स क्षेत्र की सबसे आंतरिक परत होती है एंडोडर्मिस या अंतस्त्वचा जिसे कहते हैं। यह एक कोशिकीय परत के रूप में पाई जाती है जो तने में स्टार्च शीट के रूप में हम इसे कहते हैं, जबकि जड़ों में जो एंडोडर्मिस होती है उसमें कैस्पेरियन पट्टियां हैं वो देखने को मिलती है। ये कैस्पेरियन पट्टियां हैं सुबेरिन या क्यूटिन की बनी होती है, या एक तरह से हम कह सकते हैं कि सेकेंडरी सेल वॉल का इसमें निर्माण होता है। ये एंडोडर्मिस की जो परत है वो मुख्य रूप से कॉर्टेक्स क्षेत्र को जो स्टील क्षेत्र है या रंभ क्षेत्र है उसको उससे पृथक करने का ये कार्य करती है। एक कोशिकीय परत होती है, इसमें अंतराकोशिक अवकाश है वो अब्सेंट होते हैं और कोशिकाओं की आकृति है वो लगभग ढोलकाकार आकृति की इसमें देखने को मिलती है। रूट में जो एंडोडर्मिस की जो कोशिकाएं होती है उनमें कैस्पेरियन पट्टियां उपस्थित रहती है जो एक तरह से वाटर डैम के रूप में कार्य करती है और वो जो ये एंडो कैस्पेरियन पट्टियां हैं वो इन कोशिकाओं के तीन तरफ से इनको घेरे रहती है। हम देखते हैं किस तरीके से।
इसी एक कोशिका अपन ने थ्री डायमेंशनल संरचना बनाई है, तो इसमें कैस्पेरियन पट्टिका है वो केवल तीन तरह डायरेक्शन में इसको कोशिका को घेरे रहती है इस तरीके से, जबकि जो आंतरिक क्षेत्र होता है प्लांट एक्सिस के अंदर का भाग जिस तरफ वल्कुट क्षेत्र, ये जो रंभ क्षेत्र उपस्थित रहता है, इस क्षेत्र में ये आंतरिक भाग है जो ये हमने इसको नहीं बनाया है। यहाँ पर कैस्पेरियन पट्टिकाएँ नहीं पाई जाती, केवल बाहरी भाग में कैस्पेरियन पट्टिकाएँ उपस्थित रहती है इस तरीके से। और ये कैस्पेरियन पट्टिकाएँ केवल जड़ों में उपस्थित रहती है, जबकि तने में है वो स्टार्च शीट के रूप में पाई जाती है। तो रूट में ये जो एंडोडर्मिस की जो परत होती है वो मुख्य कार्य करती है जल विरोधी जैकेट के रूप में। ये एक तरह से हम कह सकते हैं कि वाटर डैम के रूप में बाँध के समान ये कार्य करती है, जिस तथा जो रूट प्रेशर होता है उसको ये मेंटेन बनाए रखती है। रूट्स के अंदर क्या होता है कि जो रूट हेयर्स होते हैं बाहर की तरफ एपिडर्मल एपिब्लेमा कोशिकाओं में वो रूट हेयर होती है, वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं और जल को एब्जॉर्ब करने के बाद जल है वो कॉर्टेक्स क्षेत्र के द्वारा एंडोडर्मिस तक पहुंचता है। तो यहाँ पर ये जो कैस्पेरियन पट्टिकाएँ होती है ये जल को अंदर जाने से रोकती है, क्योंकि ये एक प्रकार का जल विरोधी कंटेंट होता है। सुबेरिन है, क्यूटिन है, ये वाटर को क्रॉस नहीं करने देता है। इस कारण इस एंडोडर्मिस की जो लेयर होती है इसमें कुछ कोशिकाएँ जिन्हें हम पास पैसेज कोशिकाएँ कहते हैं, मार्ग कोशिकाएँ कहते हैं, उन कोशिकाओं में ये जो कैस्पेरियन पट्टिकाएँ हैं वो अनुपस्थित रहती है और उन कोशिकाओं की स्थिति होती है जाइलम के सम्मुख। यहाँ पर यदि जाइलम कोशिका है, यहाँ पे कोई जाइलम सेल होगी तो उसके अपोजिट यहाँ पर ये मार्ग कोशिका होगी या पैसेज सेल होगी। केवल जल है वो इस कोशिका से ही अंदर जा सकता है, बाकी किसी दूसरी कोशिका से ये अंदर की तरफ नहीं जा सकता, या हम कह सकते हैं एक वाटर के पाइप या चैनल के समान ये काम करती है। तो एंडोडर्मिस की जो परत है वो रूट के अंदर वाटर डैम के समान कार्य करती है, जिसमें स्पष्ट गेट होते हैं या मार्ग कोशिकाएँ होती है, उन्हीं से जल अंदर की तरफ प्रवेश करता है। इससे क्या होता है, यहाँ पर जल का प्रेशर है वो बढ़ जाता है, क्योंकि यहाँ पे जल इकट्ठा हो जाएगा और प्रेशर के साथ में जल जाइलम कोशिका में जाएगा, जो रूट प्रेशर उत्पन्न करता है और फिर ये ऊपर की तरफ गति करता है, जिसे हम एसेंट ऑफ सेप में पढ़ेंगे। ये प्लांट फिजियोलॉजी का पार्ट है। इसके अलावा जो स्टेम के अंदर जो एंडोडर्मिस की जो लेयर होती है ये स्टार्च शीट के रूप में पाई जाती है, जो स्टार्च का संग्रहण भी करती है। नेक्स्ट पार्ट है पेरिसाइकल।
पेरिसाइकल है, यह एक बहुस्तरीय क्षेत्र होता है, तीन चार कोशिकीय स्तरों के रूप में एंडोडर्मिस के आंतरिक क्षेत्र में उपस्थित रहता है। इसकी जो कोशिकाएँ होती है ये इनमें मेरिस्टेमेटिक कोशिकाओं में विभेदित होने की क्षमता होती है। ये कोशिकाएँ विभज्योतकी कोशिकाओं में भी परिवर्तित हो जाती है और परिवर्तन के बाद में तने में ये कैम्बियम रिंग का निर्माण करती है और जड़ों में ये पार्श्व मूल या लेटरल रूट्स होती है उनका निर्माण करती है। तो पेरिसाइकल की स्थिति क्या होगी? इसके बाहर की तरफ एंडोडर्मिस की लेयर है, एंडोडर्मिस की लेयर के अंदर की तरफ पेरिसाइकल होगी और फिर उसके अंदर की तरफ होता है वेस्कुलर टिश्यू, जाइलम और फ्लोएम। ठीक है, इनका मुख्य कार्य क्या है? इन कोशिकाओं में ये विभज्योतकी कोशिकाओं में परिवर्तित हो सकती है जो एक तने में कैम्बियम, कैम्बियम रिंग का निर्माण करती है, जबकि जड़ों में क्या करती है ये विभज्योतकी कोशिकाओं में परिवर्तित होकर लेटरल रूट्स का निर्माण करती है। कॉर्टेक्स का लास्ट भाग है पिथ होता है, या इसको हम मेडुला क्षेत्र भी कहते हैं, जो तने के या रूट्स के केंद्रीय भाग में स्थित होती है। ये केंद्रीय भाग में पेरेन्काइमा कोशिकाएँ होती है जो डाइकोट और मोनोकोट्स की रूट्स में तथा डाइकोट के स्टेम में मिलती है। एक बीजपत्रियों के जो का तना होता है उसमें इस तरह के ये क्षेत्र है वो विभेदित नहीं रहते हैं, क्योंकि इनके जो कॉर्टेक्स रीजन के अंदर ही हम पढ़ेंगे वेस्कुलर बंडल्स होते हैं वो बिखरे हुए रहते हैं, तो उसमें कॉर्टेक्स रीजन है वो इस तरह से विभेदित नहीं रहता है मेडुला क्षेत्र में और कॉर्टेक्स में, क्योंकि इस पूरे क्षेत्र को ही हम कॉर्टेक्स कहेंगे और वेस्कुलर बंडल्स होते हैं वो इनमें बिखरे हुए पाए जाते हैं। इसका मुख्य कार्य है भोजन का संग्रह करना, रेजिन्स है, गम है, इनका स्टोरेज करने का कार्य ये पिथ का काम होता है। तो ये तो हमने स्टेम और रूट के अंदर हमने देखा है Ground Tissue System की स्थिति क्या होती है। अब हम देखते हैं लीफ में Ground Tissue System की स्थिति किस प्रकार से होती है। देखिए पत्ती में जो Ground Tissue System है वो दो टाइप की प्लांट्स में, एंजियोस्पर्म प्लांट में पत्तियां होती है, मोनोकोट लीफ होगी एक और एक डाइकोट लीफ होती है। मोनोकोट लीफ है वो आइसोबाइलेटरल या समद्विपार्श्व प्रकार की संरचना होती है। पत्ती की यदि हम संरचना की बात करते हैं तो उसके अंदर एक अपर एपिडर्मिस होती है ऊपरी क्षेत्र में और एक नीचे की तरफ भी एपिडर्मिस की परत देखने को मिलती है, और बीच में जो सीरा विन्यास होते हैं वहाँ पर ये हमें केंद्रीय भाग में जाइलम और फ्लोएम की कोशिकाएँ होती है। इसके जो इन दोनों कोशिकाओं के बीच का जो क्षेत्र है अपर एपिडर्मिस या लोअर एपिडर्मिस, इस क्षेत्र में मेसोफिल कोशिकाएँ पाई जाती है जो फोटोसिंथेसिस का कार्य करती है, और इनकी जो संरचनाएँ हैं वो इस प्रकार से अरेंज्ड रहती हैं।
तो मोनोकोट लीफ है, उसमें ये आइसो बाइलेटरल होती है, जिसमें स्पष्ट अपर और जो लोअर एपिडर्मिस है या अपर क्षेत्र या लोअर क्षेत्र वो इस तरह से बंटी हुई नहीं होती है, क्योंकि दोनों सतह पर समान रूप से प्रकाश पड़ता है। तो इसमें जो कोशिकाएँ होती है वो सभी समान आकार की कोशिकाएँ होती है, समव्यासी कोशिकाएँ होती है, जिन्हें हम मीजोफिल कोशिकाएँ कहते हैं। अंतरा कोशिका अवकाश है वो भी इनमें स्पष्ट देखने को मिलता है। जबकि द्विबीजपत्री प्लांट है वो स्पष्ट रूप से इस तरह से होती है, एक अपर पार्ट होगा जिसे हम एडाक्सियल सरफेस कहते हैं और लोअर पार्ट होता है उसको एबाक्सियल सतह या लोअर एपिडर्मिस बोलते हैं, और इसको एडाक्सियल सतह या ऊपरी सतह है जिसे हम डोर्सी वेंट्रल पृष्ठाधारी पत्ती भी कहते हैं। ये डोर्सल क्षेत्र होता है और ये वेंट्रल क्षेत्र होता है। ठीक है, इन दोनों क्षेत्रों में स्पष्ट कोशिकाओं का अलग-अलग विभेदन होता है आकृति के आधार पर। अपर एपिडर्मिस के नीचे की जो कोशिकाएँ होती है उन्हें हम पेलिसेड कोशिकाएँ कहते हैं, और इन कोशिकाओं की जो आकृति होती है वो इस तरीके से होती है। ये खंभाकार कोशिकाएँ इस तरीके से इनकी आकृति देखने को मिलती है। इन्हें क्या कहते हैं? पेलिसेड कोशिकाएं, जो लंबी इलोंगेटेड कोशिकाएँ होती है और अंतराकोशिक अवकाश इनमें कम पाया जाता है और अपर एपिडर्मिस के नीचे की तरफ इनकी स्थिति होती है। जबकि दूसरे टाइप की कोशिकाएँ हैं स्पंजी सेल होती है। इन कोशिका, ये कोशिकाएँ इनके बाद की स्थिति में पाई जाती है, मुख्य रूप से लोअर एपिडर्मिस के ऊपर। ये कोशिकाएँ हैं, ये अंडाकार आकृति की होती है या गोलाकार आकृति की हो सकती है, जिनमें अंतराकोशिक अवकाश है वो अधिक स्पष्ट देखने को मिलता है। दोनों ही प्रकार की कोशिकाओं का मुख्य कार्य फोटोसिंथेसिस का होता है, ये भोजन का निर्माण करने का कार्य करती है। तो लीफ में जो Ground Tissue System है वो मीजोफिल टिश्यू का बना होता है। डाइकोट में दो प्रकार की कोशिकाएँ होगी, पेलिसेड सेल और स्पंजी सेल होती है, जबकि मोनोकोट लीफ में इस तरह से कोई विभेदन नहीं होता है, पूरा टिश्यू है वो मीजोफिल कोशिकाओं का बना होता है, एक ही प्रकार की कोशिकाएँ होती है। नेक्स्ट क्लास में हम वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम पढ़ेंगे। Thank you.